Hello and welcome to the ExtraClass English. आज हम करने वाले हैं आपका chapter Albert Einstein at School by Patrick Pringle. जैसे कि इसका नेम सजेस्ट करता है, ये चैप्टर डिस्कस करता है कि कैसे आइंस्टाइन स्कूल में थे, क्या उन्हें स्कूल जाना अच्छा लगता था, क्या क्लासेस अटेंड करना उन्हें अच्छा लगता था या नहीं। तो चैप्टर शुरू होता है जब आइंस्टाइन के हिस्ट्री टीचर उनसे क्वेश्चन करते हैं कि बताओ आइंस्टाइन, वो कौन सा ईयर था जब प्रशियंस ने डिफीट किया था फ्रेंच को in the battle of Waterloo. तो आइंस्टाइन कहते हैं कि उन्हें नहीं पता। तो उनके टीचर पूछते हैं उन्हें क्यों नहीं पता, तो आइंस्टाइन रिप्लाई करते हैं कि शायद मैं भूल गया होऊँगा। तो उनके जो टीचर है वो आगे से बोलते हैं कि क्या तुमने कभी याद करने की कोशिश भी करी थी? तो आइंस्टाइन कहते हैं कि नहीं, मैंने कभी कोशिश नहीं करी। तो उनके टीचर कहते हैं क्यों? तो आइंस्टाइन कहते हैं कि मुझे नहीं लगता कि मुझे ये जो डेट्स वगैरह हैं ये सब याद करने की ज़रूरत है, ये सारे तो फैक्ट्स हैं और ये ऑलरेडी बुक्स में होते हैं। तो जो उनके टीचर हैं वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होते हैं, वो रिप्लाई करते हैं कि हाँ ऑब्वियसली आइंस्टाइन, ये सारे फैक्ट्स तो हम बुक में पढ़ ही सकते हैं, बट तुम्हें उनको लर्न भी तो करना चाहिए। तो आइंस्टाइन कहते हैं कि मुझे नीड नहीं लगती इनको लर्न करने की, मुझे क्या फ़र्क पड़ेगा, या इन फैक्ट्स को जान के मेरी नॉलेज थोड़ी ना इंक्रीज होगी कि ये जो पर्टिकुलर बैटल था ये कौन सी डेट पे हुआ था। मेरे लिए तो जो एजुकेशन है वो इस हिसाब से होनी चाहिए कि जो रीजंस हैं वो उस पर फोकस करे। जैसे कि मुझे ये पता चले कि ये जो सोल्जर्स थे वो क्यों लड़े थे आपस में, ये जो वॉर था ये क्यों हुआ था। तो इंस्टेड ऑफ फैक्ट्स मैं यहाँ पे देखूँ कि रीजंस क्या है। मेरे हिसाब से एजुकेशन ऐसी होनी चाहिए। अब जब उनके हिस्ट्री टीचर इस बात को सुनते हैं तो उनको बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है और वो आइंस्टाइन को कहते हैं कि तुम डिजर्व नहीं करते इस क्लास में रहने के लिए, क्योंकि तुम्हारे होते हुए मैं पढ़ा नहीं सकता और तुम इतने ज़्यादा डिसरिस्पेक्टफुल हो। अब आइंस्टाइन जो है जब वो वापस घर जा रहे थे तो उनको बहुत ज़्यादा बुरा लगा, एंड बुरा इस चीज़ के लिए नहीं लगा कि ये जो डे था वो बैड था, अच्छा नहीं गया, उनको इस बात का बुरा लगा कि कल फिर से उनको यहीं पे आना है, इस हेटफुल जगह पे, ऐसी जगह पे जहाँ उनका मन नहीं लगता, जहाँ उनको पढ़ने का मन नहीं करता, वहाँ पे आना है। और घर जाते जाते भी उनको कुछ ऐसा तो नहीं है कि पहुँच के उनको बहुत अच्छा जो है वो लगेगा, क्योंकि उनके जो फादर थे वो थोड़े से गरीब थे, इसीलिए वो क्या करते थे या उन्होंने क्या किया था, म्यूनिक में जो सबसे पुअरेस्ट ऑफ पुअर क्वार्टर्स था रहने के लिए या जगह थी वो ली थी। एंड वहाँ पे जब वो जाते थे उनको उनको देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि जो लेडी थी, लैंड लेडी थी, वो अपने बच्चों को मारती थी और हर सैटरडे जब उनके हस्बैंड ड्रिंक करके आते थे तो फिर वो अपनी वाइफ को मारते थे। तो आइंस्टाइन को ये सारा जो माहौल था वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। तो देखा जाए तो ना ही वो अपने स्कूल से सेटिस्फाइड थे और ना ही जहाँ वो रह रहे थे वो वहाँ पे सेटिस्फाइड थे।
अब उनका एक फ्रेंड था जिसका नाम था यूरी। अब वो यूरी को कहते हैं कि कम से कम चलो ठीक है, तुम एक सिविलाइज्ड तरीके के अपार्टमेंट में तो रहते हो, एक ऐसी जगह पे तो रहते हो जहाँ पे लोग थोड़े अच्छे हैं, ऐसे नहीं है। तो यूरी कहता है कि कम से कम तुम्हें इस बात की खुशी होनी चाहिए कि तुम्हारे पास एक जगह है रहने को। तो आइंस्टाइन कहते हैं कि नहीं, मुझे इस बात की कोई खुशी नहीं है क्योंकि यहाँ पे इस तरीके का माहौल है और मुझे ये सारा माहौल अच्छा नहीं लगता। ना तो खाने के लिए कुछ अच्छा है, ना प्रॉपर यहाँ पे मुझे नींद आती है, इतना शोर होता है, मैं यहाँ पे कुछ कर ही नहीं सकता। तुम्हारी जो घर है या तुम्हारा जो जगह है वो यहाँ से बहुत ज़्यादा बेटर है। तो यूरी उन्हें कहता है कि नहीं, मेरे वहाँ पे जो लोग हैं वो डुअल्स करते हैं, यानी कि एक दूसरे के साथ लड़ते रहते हैं, एक तरीके का गेम है उनके लिए और ऐसे ही एक दूसरे को वो मार भी देते हैं। तो ये सारी की सारी जगह है जो बिल्कुल अच्छी नहीं है। एंड ये लोग जो इस तरीके की हरकतें करते हैं, ये जो लड़ाई वगैरह करते हैं, ये सब स्टूडेंट्स हैं। एंड अब वो बोलते हैं आइंस्टाइन को, तुम भी तो कभी एक स्टूडेंट होगे। तो यहाँ पे आइंस्टाइन कहते हैं कि मुझे लगता नहीं है कि मैं ऐसा कर पाऊंगा, मुझे लगता नहीं है कि मैं अपना ये जो डिप्लोमा है वो पूरा कर पाऊंगा, क्योंकि मेरा मन ही नहीं करता यहाँ पे रहने का, मेरा मन ही नहीं करता यहाँ पे पढ़ने का। मेरे जो फादर हैं वो मुझे यहाँ से मिलान आने नहीं देंगे, उनको तो ऐसा लगेगा कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, तो मुझे यहाँ पे अच्छा नहीं लगता। और सेम बात वो अपनी कज़न एल्सा को बताते हैं जो कि रहती बर्लिन में थी, लेकिन वो उनसे मिलने के लिए आई थी। वो उनको यही बात बताते हैं। एंड then वो उनको रिप्लाई करती हैं कि देखो, तुम्हें पास तो होना ही पड़ेगा, तुम्हें एग्ज़ाम तो देने ही पड़ेंगे और तुम ये कर सकते हो। मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानती हूँ जिनको कुछ भी नॉलेज नहीं है, जो तुमसे भी ज़्यादा स्टूपिड हैं और वो आराम से पढ़ लेते हैं। तुम्हें करना क्या है, तुम्हें सिर्फ चीज़ों को रटना है और वो तुम आसान से कर लोगे, क्योंकि जो पेरेंट्स होते हैं वो भी ऐसा कर सकते हैं, तो तुम क्यों नहीं कर सकते ऐसा। तो आइंस्टाइन कहते हैं कि उनका मन नहीं करता ये सब चीज़ों को पढ़ने का, समझने का। इनफैक्ट ये जो रटना है ये उनसे होता ही नहीं है। तो वो उनकी जो कज़न है वो उनको कहती है कि नहीं, तुम इस चीज़ को कर सकते हो। देन वो उनसे पूछते हैं कि तुम क्या पढ़ रहे हो, तो फिर वो बताते हैं वो जियोलॉजी और रॉक्स के बारे में पढ़ रहे हैं। तो वो कहती हैं कि अच्छा, तुम इनके बारे में पढ़ रहे हो, क्या ये तुम्हारे एग्जाम्स में पूछी जाएगी, ये क्या है? तो वो कहते हैं कि नहीं, ये मेरे एग्जाम्स में पूछी नहीं जाएगी, ये बेसिकली साइंस है और मेरा जो स्कूल है वहाँ पे साइंस के बारे में कुछ ज़्यादा पढ़ाई जो है वो नहीं करवाते। अब Albert Einstein बुक्स जो पढ़ते थे अपनी चॉइस की पढ़ते थे, जो उनको बुक्स अच्छी लगती थी पढ़ने में, जिनमें उनका इंटरेस्ट था। प्लस इन बुक्स के अलावा उनको वायलिन बजाना जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता था, लेकिन वो भी जो है अब कर नहीं पाते थे, क्योंकि जब भी वो उसको प्ले करते थे तो उनकी लैंड लेडी आ जाती थी कि तुम बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे हो, और उनका मन करता था उसको ये बोलने का कि मुझसे ज़्यादा शोर तुम्हारा होता है, क्योंकि तुम्हारे घर में ये जो डेली की लड़ाई चलती है इससे ज़्यादा शोर आता है। लेकिन Albert Einstein अपने आप को रोक लेते हैं क्योंकि उन्हें कहीं ना कहीं पता है कि उनको यहीं पे रहना पड़ेगा। अब एक दिन वो यूरी से कहते हैं कि मुझसे अब ये सब और नहीं होता, मैं यहाँ पे रह के अपना टाइम किल कर रहा हूँ, इस स्कूल में जाके मुझे ज़्यादा कुछ सीखने को मिल ही नहीं रहा, मेरे फादर का भी टाइम जो है मैं वो किल कर रहा हूँ, इससे किसी का भी अच्छा नहीं होगा और ऐसा नहीं है कि स्कूल में भी मुझे ज़्यादा पसंद करते हैं, तो मैं ऐसा क्या करूँ कि मैं अपने फादर के पास जा सकूँ, मैं मिलान जा सकूँ और वहाँ जाके अपनी पढ़ाई जो है वो कर सकूँ। ऐसा तभी हो सकता है अनटिल एंड अनलेस मैं कोई ऐसा प्लान करूं जिसकी वजह से मेरे फादर को ये लगे कि हाँ ये तो नेचुरली ऐसा होना था, यानी कि नेचुरल है ये चीज़, ऐसा नहीं है कि जानबूझ के एल्बर्ट कोई बहाना जो है वो बना रहा है। तो अब वो अपने फ्रेंड यूरी से पूछता है, यूरी क्या तुम किसी डॉक्टर को जानते हो? तो यूरी कहता है कि नहीं, मैं मतलब एज सच तो जानता हूँ बट एज सच ऐसा नहीं है कि मेरी उनकी कोई खास फ्रेंडशिप है और ये सब। तो फिर आइंस्टाइन पूछता है लेकिन तुम किसी को तो जानते ही होगे ना, देखो मैं ऐसा कर सकता हूँ, मैं किसी डॉक्टर से ये लिखवा सकता हूँ कि आ, मुझे आ, इस स्कूल में रह के मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है and that is the reason why कि मेरा मेंटल ब्रेकडाउन जो है वो हो चुका है एंड मेरा यहाँ पे पढ़ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है मेरी सेहत के लिए। अगर मैं ये चीज़ लिखवा कर अपने फादर को दिखा दूंगा तो हो सकता है कि मैं यहाँ से निकल जाऊँ और मेरे जो फादर हैं उनको भी कोई एतराज़ ना हो। तो यूरी कहते हैं हाँ बट ऐसा करेगा कौन, ऐसे है कौन? तो आइंस्टाइन कहते हैं I am sure तुम्हारे कोई दोस्त होंगे जिनको पता होगा। देन जो यूरी है वो कहता है कि हाँ मेरा एक फ्रेंड तो है आ, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन मुझे सोचने दो। और वो अभी अभी जो है जिनका दोस्त है जिसके बारे में यूरी बात करता है वो अभी अभी उसने अपनी जो स्टडीज़ है वो पूरी की होती है एंड अभी उसने प्रैक्टिस जो है वो करना शुरू किया होता है इस चीज़ को। तो अब आइंस्टाइन इस बात को सुन के बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि ये उनका once in a lifetime chance है कि वो यहाँ से जा सकते हैं अगर वो एक नकली रिपोर्ट बनवा लें जिसमें लिखा हो कि यहाँ पे रह के आइंस्टाइन को एक मेंटल ब्रेकडाउन जो है वो हो चुका है एंड अब यहाँ पे रहना उनके लिए सही नहीं है। तो वो कहते हैं कि ऐसा अगर मैं करूँगा तो मेरे लिए अच्छा होगा एंड ऐसा वो हो भी जाता है। यूरी जो है वो किसी ना किसी तरीके से उनके फ्रेंड जो कि अभी नए नए डॉक्टर बने हैं उसके साथ जो है आइंस्टाइन की मीटिंग जो है वो फिक्स करवा देते हैं। अब होता क्या है, आइंस्टाइन के लिए काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता है क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि मुझे एक्चुअली में एक मेंटल ब्रेकडाउन जो है वो शो करना पड़ेगा। कोई भी डॉक्टर ऐसा थोड़ी ना लिख देगा मेरे लिए कि मुझे मेंटल, मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, काफ़ी ज़्यादा ट्रबल हो रहा है, इसलिए मैं यहाँ नहीं रह सकता। तो एक्चुअली में मुझे शो करना होगा कि I am having a mental breakdown, मुझे परेशानी हो रही है। तो अब मैं इस चीज़ के लिए वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस थे, तो वो पूरी कोशिश करते हैं एंड जब वो डॉक्टर के पास मिलने के लिए जाते हैं उस टाइम तक वो इतने ज़्यादा स्ट्रेस्ड ऑलरेडी होते हैं, इतनी ज़्यादा ऑलरेडी उनके दिमाग में चीज़ें चल रही होती हैं कि actually he is on the verge of having a mental breakdown, मतलब बहुत क्लोज होते हैं to have a mental breakdown.
अब यहाँ पे जो यूरी है वो पहले ही आइंस्टाइन को बता देते हैं, देखो कि तुम उन जो डॉक्टर है जिसके बारे में तुम्हें बताया है, जिसके पास तुम जाओगे, उसके सामने कुछ फेक मत करना क्योंकि उसको पता है। अब जैसे ही वो डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर पहले ही कह देता है कि मुझे सब पता है कि तुम्हारी सिचुएशन क्या है, यूरी से मेरी अच्छी बात हो चुकी है, तो तुम्हें यहाँ पे कुछ प्रिटेंड करने की ज़रूरत नहीं है एंड मैं तुम्हें ये लिख कर दे दूंगा। तो अब आइंस्टाइन जो है वो खुश भी हो जाते हैं, लेकिन फिर वो ये भी सोचते हैं कि ऐसा क्यों करेंगे वो। तो जब पूछते हैं डॉक्टर से कि तुम ऐसा क्यों लिखोगे मेरे लिए, आप मेरे लिए ऐसा क्यों लिखोगे, तो वो कहते हैं कि देखो तुम मुझसे ये काम नहीं करवाते अनटिल एंड अनलेस तुम एक्चुअली में उस पोजीशन में होते कि तुम्हारा मेंटल ब्रेकडाउन यहाँ पे रह के होने ही वाला है, एंड यहाँ पे रहते रहते तुम्हारे लिए कुछ अच्छा हो ही नहीं रहा, तुम्हें ये जगह अच्छी नहीं लग रही, तो it will be of no good कि तुम यहाँ पे ज़बरदस्ती रहो, ज़बरदस्ती रह के यहाँ पे पढ़ाई करो। तो अब क्या है, वो उनसे पूछते हैं अच्छा मुझे बताओ कितने महीने के लिए मैं लिखूं। सो सिक्स मंथ्स के लिए वो कह देते हैं दैट उनको यहाँ से ब्रेक चाहिए, he needs a break from this place, from this school. तो आइंस्टाइन बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि फाइनली उनको ये जो एक लेटर है वो मिल जाता है। अब उनका काम ये था कि वो अपने जो मैथ्स टीचर है उनसे एक रेफरेंस जो है वो लिखवाए, ताकि उनके आगे जाके जब वो मिलान जाके पढ़ेंगे तो उनके लिए वो जो रेफरेंस लेटर है वो काम आएगा। तो वो यही करते हैं, वो जाते हैं मिस्टर कोच के पास और उनसे जो है वो रेफरेंस लेटर जो है लिखवा लेते हैं। अब ये जो रेफरेंस लेटर है इसमें उनके जो मैथ्स टीचर है उनके बारे में काफ़ी अच्छा लिखते हैं, उनकी काफ़ी बढ़ाई करते हैं कि वो उनको और ज़्यादा नहीं पढ़ा सकते आइंस्टाइन को, क्योंकि आइंस्टाइन को उनसे ज़्यादा आता है। एंड यहाँ पे रह के उनके इतना बड़ा जो वास्ट ब्रेन है, इतनी अच्छी उनकी जो थिंकिंग है, यहाँ पे रह के वो काफ़ी कन्फाइंड हो जाएगी, तो बेटर यही है। तो उनसे वो रेफरेंस लेटर भी लिखवा लेते हैं एंड आइंस्टाइन जो है वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं। अब आइंस्टाइन को अपना ये जो लेटर था और ये जो मेडिकल लेटर जो वो लिखवा कर आए थे वो दिखाना था अपने हेडमास्टर को। अब इससे पहले वो इस बारे में सोचते कि कैसे उनके पास जाएं, उससे पहले ही उनके हेडमास्टर ने उन्हें समन कर लिया, मतलब अपने ऑफिस में बुला लिया। और इसलिए बुलाया था, उनको शिकायत करने के लिए बुलाया था कि देखो तुम जब क्लास में होते हो तो टीचर्स के लिए पढ़ाना मुश्किल हो जाता है, बच्चों के लिए पढ़ना मुश्किल हो जाता है, तुम क्लास में बहुत सारे बिना मतलब के क्वेश्चंस जो है वो रेज करते हो, तो तुम इस एनवायरनमेंट के लिए बिल्कुल भी सूटेबल नहीं हो, तो तुम्हारे फादर को बोल दिया जाए कि तुम्हें अभी के अभी यहाँ से ले जाया जाए। तो आइंस्टाइन जब इस बात को सुनते हैं तो वो एकदम से खुश भी हो जाते हैं कि उन्हें लगता है अरे ये तो बहुत अच्छी बात है, मुझे तो यहाँ से ऑलरेडी जाना ही था, मेरे लिए तो कोई भी डिफिकल्टी की बात नहीं है। बट कहीं ना कहीं उन्हें ऐसा भी लगता है ओफो तो फिर मैंने ये जो मेडिकल लेटर है ये क्यों लिखवाया। But then he is happy overall कि चलो बहुत अच्छी बात है कि मैं यहाँ से चला भी जाऊंगा और मेरे फादर को ये भी नहीं लगेगा कि मैं कोई बहाना कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे स्कूल वाले भी यही चाहते हैं और अब मेरे पास एक मेडिकल लेटर भी है, मेडिकल प्रूफ भी है और प्लस मेरे पास एक रेफरेंस लेटर है, तो मेरे लिए जो एडमिशन है या मिलान में जो आगे की मैं स्टडीज़ करूँगा उसके लिए ये सारी चीज़ें परफेक्ट हैं।
अब जाते जाते जो उनके हेडमास्टर हैं उन्हें कहते हैं कि वो दरवाज़ा बंद करते जाएं, लेकिन वो उनकी बात को बिल्कुल भी नहीं सुनते हैं एंड बड़े खुशी खुशी वो वहाँ से एग्जिट कर लेते हैं। एंड जाते जाते जो उनके दोस्त यूरी होता है वो उनको बेस्ट ऑफ लक करता है, क्योंकि उनको पता है अच्छी तरीके से कि Albert Einstein इस छोटे से एनवायरनमेंट के लिए जहाँ पे उनको रिस्ट्रिक्टेड फील होगा, जहाँ पे उनको ऐसा फील होगा कि इससे ज़्यादा नॉलेज तो उनके ही पास है और उनको यहाँ से कुछ सीखने को नहीं मिल रहा, उनके लिए ये बहुत अच्छा है कि वो यहाँ से चले जाएं। तो यूरी जो उनके अच्छे दोस्त होते हैं वो इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं एंड Albert Einstein वो भी इस चीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं एंड थैंकफुल होते हैं to his friend Yuri. And यहीं पे ये जो चैप्टर है वो खत्म हो जाता है। अगर Albert Einstein की बात करते हैं तो he was the greatest physicist. And इसका मतलब ये नहीं है कि अपने स्कूल में वो एक बहुत ही ज़्यादा डिसिप्लिन्ड और हमेशा अच्छा स्कोर करने वाले बच्चे और टीचर की बात सुनने वाले बच्चे या फिर जैसा भी जो भी पढ़ाया गया उसको एक्सेप्ट करते थे। वो क्या करते थे, वो क्वेश्चन करते थे, वो रीजंस जो है चीज़ों के पीछे उसको ढूंढते थे। इसीलिए वो सबसे अलग थे। उनके लिए रटना जो है वो इम्पॉर्टेंट नहीं था। अगर हिस्ट्री का चैप्टर है तो उसमें जो डेट्स हैं वो इम्पॉर्टेंट नहीं थी, उनके लिए जो रीजंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। एंड यही सारी जो उनके कैरेक्टर है that led to him becoming the greatest physicist. So इस चैप्टर के थ्रू यही मैसेज दिया जाता है कि ज़रूरी नहीं है that you have to always score good, आपको हमेशा ही अच्छे मार्क्स लेकर आने हैं या हमेशा ही जो अच्छे मार्क्स ही लाते हैं बच्चे वही जाके आगे बहुत अच्छा बनते हैं। समटाइम्स जो स्टूडेंट्स अपने पैशन को फॉलो करते हैं, अपने इंटरेस्ट को फॉलो करते हैं, they also become one of the greatest people. So ये तो थी आपकी summary of the chapter Albert Einstein at School by Patrick Pringle. That's all for this video. Now until the next video, keep practicing, keep learning.